Guys welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys आप सभी को गणेश चतुर्थी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और हाँ आज गणेश चतुर्थी है और मुझे लगाना है अभी हरतालिका को भोग। उसी के लिए मैं अभी किचन में आई हूँ, जो भी बनाना है वो आपके साथ शेयर करूँगी। बट बहुत जल्दबाजी में हूँ आज। और हाँ भद्रा लगने वाला है ग्यारह बजे के बाद तो इसी वजह से बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ रहा है। तो जो भी होगा वो आपके साथ शेयर करूँगी आगे। सॉरी मुझे माफ़ कर देना, अभी मैं ज़्यादा आपसे बात नहीं कर पाऊँगी। बट जो भी होगा वो आपके साथ शेयर करूँगी। यहाँ पर माही ने देखो कितना सुंदर सा हार बनाया है एक छोटे से गणपति के लिए और ये कलश के लिए। हे गाइस, सबसे पहले तो मैं अभी नैवेद्य की तैयारी करूँगी, जैसे कि भोग लगाने के। हरतालिका का भोग था और यहाँ पर गणपति का भोग भी, उसकी भी तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने आटा लगा दिया है और आटे की मैं दिया रोडगा भी बनाते हैं हमारे साइड में, वो बनाऊँगी। दिया रोडगा मैं आपको बताऊँगी आगे कैसे बनाते हैं, तो वो बनाऊँगी। उसके बाद दो रोटियाँ बनाऊँगी, जो घी रोटी का प्रसाद मतलब जो भोग है वो लगाऊँगी। जल्दबाजी में थी इसी वजह से इतना कर पाई, क्योंकि जो हो रहा है मुझसे, मतलब जितना हो रहा है उतना ही कर रही हूँ। ज़्यादा करने के चक्कर में लगूँगी ना तो मुझे आपको तो पता ही है क्या टेंशन है। उसके लिए मैं जल्दी जल्दी जो भी हो रहा है वो जल्दी जल्दी कर रही हूँ। मैं घी और चीनी और रोटी का ही मतलब प्रसाद बोल सकते हो आप, भोग बोल सकते हो, वो चढ़ा दूँगी। और यहाँ पर घी, चीनी और ये जो आपने देखा ना अभी दिया रोडगा बोलते हैं, तो उसमें दिया लगाया जाता है, तो ये इसका मान होता है आज के दिन। अभी जल्दी जल्दी से पूजा करके भोग लगा के वो पूजा उठानी है और वहाँ पर ही गणपति जी को बिठाना है। तो यहाँ पर गणपति जी को बिठाने के लिए सब कुछ वो क्लीन कर रही हूँ उस जगह को, और जहाँ पर मैं गणपति बिठाने वाली हूँ। और आप लोगों को पता है गणपति जी हमारे यहाँ पे पहले से ही आ गए थे, मतलब आ, माही के प्रोजेक्ट के बहाने से, और माही का प्रोजेक्ट था इसी वजह से गणपति आ गए थे। और आप लोगों को बताया था मैंने कि इस साल सब लोग बोल रहे थे कि गणपति को नहीं बिठाना चाहिए, और मेरे ऑनेस्टली बताओ तो ससुराल वाले सभी लोग बोल रहे थे कि गणपति मत बिठाओ, बट मेरा मन नहीं मान रहा था, पता नहीं क्यों। Sasural Walo ke khilaf जाके मैंने इस साल गणपति बिठाया। पता नहीं अभी वो गुस्सा करेंगे या क्या करेंगे वो नहीं पता, बट फिर भी जाने दो यार, मैं मतलब मेरा मन ही नहीं मान रहा था। और आप लोग सबसे ज़्यादा, इतने लोगों को मैंने पूछा था, इतने सारे लोग आप लोग बता रहे थे कि नहीं गणपति बिठा सकते हो, और कैसा है कि गणपति खंडित नहीं करना चाहिए, तो सब कुछ मैंने आपके अकॉर्डिंग किया और मेरा भी मन नहीं मान रहा था। सब लोग बोल रहे थे कि दी आपके घर पे प्रोजेक्ट के बहाने से क्यों ना हो, गणपति जी आए हुए हैं। और और ये जो Ganpati Bappa आप देख रहे हो ना, ये माही के प्रोजेक्ट के बहाने से आया है हमारे घर पे। और आप देखो कितने सुंदर गणपति बनाए हैं माही ने, कलर भी उनको कितना सुंदर किया है। और यही गणपति मैंने इस साल बिठाया है, दूसरा गणपति खरीद के नहीं लाया, इको फ्रेंडली गणपति मैंने इस साल बिठाया है। और Ganpati Bappa किसी भी बहाने से हो हमारे घर पे आए तो हम लोग ऐसे नहीं छोड़ सकते। मैंने बिठा दिए गणपति, मतलब ये sasural Walo ke khilaf जाके मैंने गणपति बिठाया है आप लोगों के कहने पे। आप लोगों ने, बहुत लोगों ने बोला था कि दी आप करना गणपति बिठाना और कुछ नहीं होता है, गणपति बिठा सकते हो आप। यहाँ पर माही दुर्वा निकाल रही है।
ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन होता है ना, वो दो झूड़ी निकाल रही है। और अद्विक देखो, अद्विक को सो के उठाया और उसके बाद ऐसे ही नहला के दिया, वैसे यहाँ पर आ गया अद्विक। और हाँ, मुझे भी खुद भी लग रहा था कि नहीं Ganpati Bappa को खंडित नहीं करना चाहिए। तो Ganpati Bappa अगर मेरे घर पे है इतने दिनों से तो मैं Ganpati Bappa को बिठाऊँ और सब कुछ अच्छे से हो जाए। और हाँ, मेरा पीरियड का भी प्रॉब्लम था, जैसे कि मैंने आपको बताया था, वो टेंशन और ये टेंशन, सब कुछ टेंशन टेंशन में आ, मतलब Ganpati Bappa ने मेरे हाथों से ही गणपति बिठा भी लिए और सब कुछ अच्छे से हो गया। और आप लोग सोच रहे होंगे कि माही के पापा नहीं दिख रहे हैं, तो माही के पापा इसी वजह से क्योंकि वो ड्यूटी गए थे। और आप लोगों को पता है उनकी ड्यूटी क्या है, वो पुलिस है, इसी वजह से उनको तो बंदोबस्त और वो सब कुछ इसी टाइम में आता है। मतलब इनकी ड्यूटी इस टाइम में ज़्यादा लगती है, इसी वजह से वो घर पे रह नहीं पाते हैं, सब कुछ हमें ही करना पड़ता है। तो इसीलिए फिर हम लोगों ने ये Ganpati Bappa बिठाए और बहुत अच्छा लग रहा है अभी Ganpati Bappa घर पे आ गए हैं तो। गजानन Ganpati Bappa की जय। सुखकर्ता दुःखहर्ता वार्ता विघ्नाची, पूर्वी पूर्वी प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर शेंदुराची, कंठी जटी माळ मुक्ता फळाची। जय देव जय देव जय मंगलमूर्ती हो श्री मंगलमूर्ती, दर्शन मात्रे मान स्वामी मात्रे मान कामना स्फूर्ती। जय देव जय। ओम अक्षगिरी समस्या सज्जलं सिंधुपात्रे सुतळ शाखा लेखणी पत्र मुरले लिखित गिरित्वा शारदा सर्वकालं तविदुमनमाला लेशपालं दया याते पुष्पं तुलसी वंचमाला या वंचमाला सजा कृपाला अंबिके यात्रा रुक्मिणी वदन्ते द्वारके राजा मंत्र पुष्पांजलि समर्पयामि। गजानन Ganpati Bappa की जय। यहाँ पर श्रीकांत आया था दर्शन करने के लिए और उसे जैसे ही बताया मैंने कि ये माही ने Ganpati Bappa बनाया है तो उसने फ़ोटो वगैरह क्लिक किए और उसने स्टेटस वगैरह रखे, क्योंकि उसे बहुत अच्छा लगा कि माही ने Ganpati Bappa बनाए हैं और इतने सुंदर बने हैं, बहुत ही सुंदर लग रहे थे। और आपको कैसे लग रहा है ज़रूर कमेंट करके बताना। और आपके कहने पे मैंने इस साल Ganpati Bappa को बिठा दिया और सब कुछ अच्छे से हो भी गया। Ganpati Bappa आ गए हमारे घर पे। और हाँ, ये मैं क्या कर रही हूँ, फ्राइड पापड़। और हाँ, ये यहाँ पे ना मैंने आज बनाई है बिरयानी। और जब से ये रोबो कुक आया है नगर पे, इतना ज़्यादा हल्का काम हो गया है मेरा। <laughs> ज़्यादातर बिरयानी बन रही है, इसी में चीज़ें बन रही है। और एक बार बना दो ना, दे आ, मतलब बंद करके रख दो, टेंशन नहीं है, कहीं पर भी आप अपना काम करते रहो, ये बंद हो जाएगा ऑटोमेटिक और आपका खाना बन जाएगा। तो अभी इसके साथ मैंने पापड़ फ्राई किए थे, बस वही एक खा रही हूँ। एक्चुअली कल तो फास्ट था ना, तो फास्ट छोड़ा ही नहीं था, तो इतनी भूख लगी है, पेट ऐसे अंदर खींच रहा है, तो इसी वजह से मैंने सोचा चलो पापड़ खा लेती हूँ मैं।
और बस गणपति बापा तो आपने देख ही लिए। बहुत अच्छा लग रहा है यार घर पे। जब गणपति बप्पा आते हैं ना अच्छा लगता है घर पे। और मैं इतना टेंशन में थी, अभी फाइनली मेरा टेंशन ख़त्म हो गया। चलो, गणपति बप्पा बैठ गए और अच्छे से हो गया सब कुछ। और हाँ ग्यारह बजे से पहले हो गया सब कुछ। बहुत अच्छा लग रहा है, अब टेंशन फ्री लग रहा है सब।
सब कुछ अच्छे से हो गया, गणपति बप्पा को बिठा दिया, हरतालिका भी अच्छे से हो गए और जिस चीज़ का डर था वही हुआ। सब कुछ अच्छे से हो जाने के बाद मैं इसीलिए जल्दी जल्दी कर रही थी, सब कुछ इसी वजह से जल्दी जल्दी हुआ। और देखो आ, ये मैंने मतलब राजमा बनाया है यहाँ पे, बट आ, आज आ गया मेरा पीरियड। जिस चीज़ का डर था वही हुआ। इतना टेंशन इतना टेंशन और उस टेंशन में मुझसे कुछ भी हो ही नहीं रहा था। जैसे कि मुझसे घी के भरनी का ढक्कन भी नहीं खुल रहा था, इतना टेंशन, मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या कर रही हूँ यहाँ पे। तो ये मैंने राजमा बनाया है, तो आप भी खाना खाने वाले हैं और अभी पीरियड आ गया था तो कुछ भी नहीं कर सकती थी। बट पहले सब कुछ अच्छे से हो गया, उसी का सेटिस्फेक्शन था, बस वो हो गया ना तो टेंशन मेरा ख़त्म हो गया है। बस गौरी के लिए मम्मी के घर पे जाना था तो वो नहीं हो पाया, बट कुछ तो कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ता है। जैसे कि अभी ये तो नेचुरल है, ये तो आना ही था, तो इसी वजह से इसका टेंशन अभी ख़त्म हो गया है मेरा। बस अभी सब कुछ माही के भरोसे है, माही कर रही है जो भी करना है, जो भी भगवान जी का करना पड़ता है वो सब कुछ माही कर रही है। तो चलिए गाइज़, जो भी मुझे शेयर करना था, दिल की बातें आपके साथ शेयर करनी थी वो शेयर कर दी। और बस अभी खाना खा लेते हैं, राजमा चावल और बिरयानी भी है, मतलब वेज बिरयानी। तो चलिए इसके साथ ही इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। आई होप ये छोटा सा ब्लॉग आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। तो चलिए गाइज, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then bye bye, take care and love you all. Bye guys, ध्यान रखना अपना।